Hello friends, आज हम VOLUME 7 का CHAPTER NO. 6, 7 और 8 करने वाले हैं और ये हमारी VOLUME 7 की लास्ट ही वीडियो है। इसमें हमारा VOLUME 7 कंप्लीट हो जाएगा। तो जो हमारा CHAPTER NO. 6 है, इसमें क्या है हमारे पास, mail man and van attendants, भारिक और वैन परिचर। ड्यूटीज़ ऑफ मेल मैन, तो जो भारिक होता है उसका क्या काम होता है, one or more than one mailman are attach to each record office. तो प्रत्येक रिकॉर्ड ऑफिस के साथ एक या एक से ज़्यादा मेलमैन जुड़े होते हैं। इसका पर्पज़ क्या होता है, carrying the articles supplied to sections between the record office and mail van, loading and unloading mails in vans and conveying them to and from the mail offices. और भारी का कर्तव्य होता है कि अनुभागों को दी गई वस्तुओं को रिकॉर्ड कार्यालय से डाक वैन तक और डाक वैन से रिकॉर्ड कार्यालय तक ढोने, चढ़ाने, उतारने और उन्हें कार्यालय लाने का काम किया जाता है उनके द्वारा। Duties in the record office, जो अब हमारे, अ, भारिक होते हैं, जो हमारे मेलमैन होते हैं, उनकी रिकॉर्ड ऑफिस में क्या क-, ड्यूटी होती है, क्या काम होता है, keep the office furniture extra clean and tidy. तो रिकॉर्ड कार्यालय के फर्नीचर को जो साफ सुथरा वो रखेंगे। And see ink pads are in serviceable order, और जो इंक पैड्स वगैरह होंगी, जो स्याही, अ, जो स्टैम्प्स वगैरह लगाने के लिए यूज़ आती हैं, तो उनको भी वो देखेंगे कि वो सर्विसेबल ऑर्डर में है कि वो उपयोग करने योग्य है या नहीं है। तो ये सब चीज़ों का वो ध्यान रखेंगे। अटेंशन टू हैंड ट्रकीज, हथेलों की देखभाल। At stations where hand truckies are used, one the mailman will be told off under the superintendent's order to look after the truckies. जिन स्टेशनों पर हथठेलों का इस्तेमाल होता है, मतलब कि उनमें हाथ, जो हाथ, हाथ से चलाने वाले होते हैं रेड़े जैसे, उनके ऊपर डाक रख के ढोई जाती है। तो उसमें क्या होता है कि जिन स्टेशन पर हथठेलों का इस्तेमाल होता है, वहाँ एक भारी को अधीक्षक आदेशों के, अ, अधीक्षक आदेश, अधीक्षक होता है जो सुपरिटेंडेंट होता है, वो ऑर्डर करता है कि हथठेलों की देखभाल करने के लिए उसको वहाँ पे लगाया जाता है। Informing the record officer whenever any truck is in need of, uh, repairs. जब किसी हथठेले की, अ, हथठेलों को रिपेयर की ज़रूरत पड़ेगी तो जो, अ, सूचना है वो किसको दी जानी चाहिए, जो रिकॉर्ड ऑफिसर होगा उसको दी जानी चाहिए। ड्यूटीज़ ऑफ वैन अटेंडेंट, जो वैन परिचर के है, वैन परिचर होता है उसके क्या कर्तव्य होते हैं। In transit sections officials designated van attendant is attached to each set as a general assistant. तो पारवहन अनुभागों में वैन परिचर पदनाम वाला एक कर्मचारी हर सेट के साथ एक सामान्य सहायक के रूप में नियुक्त होता है। Chief duties of van attendant, तो जो वैन परिचर होते हैं उनकी जो मेजर ड्यूटी है, उनकी जो चीफ ड्यूटी है वो क्या होती है कि स्टैम्प आर्टिकल्स एंड डॉक्यूमेंट्स, वस्तुओं और दस्तावेजों को मोहर लगाना। In mail office these duties are performed by the mail man. और मेल ऑफिस जो होते हैं, डाक कार्यालय होते हैं, वहाँ पे ये वाली ड्यूटीज़ मेल मैन के द्वारा की जाती हैं। Duties in record office, record कार्यालय में कर्तव्य। He should assist the head sorting assistant in taking over the bags and labels.
तो वो क्या करेगा कि प्रधान छंटाई सहायक की मदद करेगा लेवल्स और बैग्स की सुपुर्दगी लेने में। He is required to keep the stamps and seals of the set clean and change the date and stamp work papers for the next trip. और इसके साथ साथ वो क्या करेगा कि सेट की सील को बदलेगा, साफ करेगा, तारीख बदलेगा और अगले जो नेक्स्ट ट्रिप होगी उसके लिए जो वर्क पेपर्स कार्यपत्र तैयार किए गए होंगे उनके ऊपर वो स्टैंप लगाएगा। Duties in the mail van, डाक वैन में कर्तव्य। The van attendants must be present with his set on the railway platform at the time fixed for the attendance. तो जो वैन परिचर होगा उसको रेलवे प्लेटफॉर्म पर अपने सेट के साथ हाजिरी के लिए निर्धारित समय पर आवश्यक हाजिर रहना पड़ेगा। और he must he must stamp any articles made over to him for the purpose, assist in packing, typing and sealing bags. और इसके साथ साथ सौंपी गई वस्तुओं पर मोहर लगाना, थैलों को पैक करना, पैक उसके बाद उनको बांधना, सील करना और जो भी छोटे मोटे काम उसको सौंपे जाएंगे और वो उसको सारे करने पड़ेंगे। अब हम आता है हमारा आता है chapter number seven, mail operations, डाक प्रचालन। Introduction, system of mail transmission from collection to delivery known as mail operations. तो मेल ऑपरेशंस क्या है, हमारा एक सिस्टम है जहाँ पे हमारे संग्रहण से लेकर वितरण तक का जो मेल ट्रांसमिशन है उसको कहा जाता है mail operations. The edifice of mail operations rest on the twin pillars of speed and economy. तो जो हमारा डाक प्रचालन है उसकी जो इमारत है गति और किफ़ायत दो स्तंभों पर खड़ी है। Operational efficiency would depend upon a sorting pattern. और जो प्रचालन की कुशलता है छंटाई के तरीके पर निर्भर करती है। The rate of handling within one office should not exceed one point six per article. और जो हैंडलिंग की दर है, uh, किसी एक ऑफिस में हैंडलिंग की दर है, आर्टिकल्स को हैंडल करने की दर है, वो 1.6 पर आर्टिकल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए किसी एक ऑफिस में। This 1.6 handling is arrived by dividing the current speed of sorting which is 1000 articles per hour by 600। तो जो 1.6 की रेट है, जो दर है, उसकी उसको कैसे निकाला जाता है, करंट स्पीड ऑफ सॉर्टिंग। जो करंट स्पीड है छंटाई की वो है हमारे पास 1000 आर्टिकल्स पर आवर, उसको 600 से डिवाइड करके हमारी जो हैंडलिंग की रेट है उसको निकाला जाता है। It is necessary that at least 40% of the articles should be disposed directly from the preliminary table. और यह ज़रूरी है कि कम से कम 40% जो आर्टिकल्स हैं उनको प्रारंभिक टेबल से ही उनका निपटान कर दिया जाए। Maximum an article can be rehandled is 3 times. और एक आर्टिकल की ज़्यादा से ज़्यादा रीहैंडलिंग कितनी बार हो सकती है, 3 बार ही हो सकती है। Rate of rehandling should not exceed 1.8 per article. और जो रीहैंडलिंग की रेट है, दर है, वो एक पॉइंट एट, वन पॉइंट एट पर आर्टिकल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। There can be maximum 3 rehandlings. तो यहाँ पे हमारे पास ज़्यादा से ज़्यादा 3 रीहैंडलिंग्स हो सकती हैं। Since article selection can be sorted into stations, TD districts and circle selections respectively 1, 2, 2 and 3 hand, हैंडलिंग्स। तो हमारे पास कि तीन से ज़्यादा हमारे पास रीहैंडलिंग्स नहीं हो जा हो सकती हैं, तो इसलिए वस्तुओं की जो छंटाई है वो स्टेशन, टीडी डिस्ट्रिक्ट और सर्कल सिलेक्शंस में क्रमशः वन, टू, टू एंड थ्री के अंतर्गत की जाती है। It is therefore obvious that to keep the rehandling rate to 1.8, the quantum of articles going in district bundles between 40 to 50% and between 20 to 40% in station bundles. तो वो जो हमारी रीहैंडलिंग की दर है उसको 1.8 रखने के लिए यह स्पष्ट है कि जो सर्कल जो हमारे डिस्ट्रिक्ट बंडल्स है उनकी जो मात्रा है, जो डिस्ट्रिक्ट बंडल है उनमें हमारे पास 40 से 50% और जो हमारे स्टेशन मैनुअल सॉर्टिंग दस्ती छंटाई full sorting case for a circle if quantum of mail for that circle exceeds six thousand। तो ब्यौरे वाले छंटाई करने के लिए किसी सर्कल में जो आर्टिकल्स की संख्या है वो 6000 से ज़्यादा होनी चाहिए। In case the quantity is less than five hundred no detailed sorting for that circle should be done. अगर जो डाक की मात्रा 500 से कम है तो कोई भी ब्यौरेवार छंटाई नहीं की जाएगी। Station selection is the best sorting solution since no further handlings are involved. तो जो स्टेशन सिलेक्शन है वो छंटाई का उत्तम तरीका है, उसके बाद कोई भी हैंडलिंग नहीं की जाएगी। Post office must prepare territorial registered bundles for each state when number of registered letters for the state is ten or more. तो अगर एक स्टेट के लिए दस या दस से ज़्यादा जो रजिस्टर्ड आर्टिकल्स हैं तो क्या बनाया जाएगा, क्षेत्रीय रजिस्टर्ड बंडल बनाया जाएगा पोस्ट ऑफिस के द्वारा। क्लोजिंग ऑफ बैग्स, थैले बंद करना। सरफेस एल बैग्स कब बंद किए जाते हैं, मोर देन फिफ्टी आर्टिकल्स, पचास से ज़्यादा आर्टिकल्स होने पर। सरफेस जो डी बैग्स हैं more than fifty articles, six registered articles होने पर सरफेस डी बैग क्लोज किया जाएगा। Air mail PC between fifty to one fifty articles, तो पचास से लेकर एक सौ पचास तक अगर आर्टिकल्स हों तो air mail PC bag close किया जाएगा। Air mail bags more than one fifty articles, और एयर मेल बैग बंद करने के लिए आर्टिकल्स की संख्या एक सौ पचास से ज़्यादा होनी चाहिए। Air mail registered bag more than twenty five registered articles, और एयर मेल रजिस्टर्ड बैग बंद करने के लिए आर्टिकल्स की संख्या पच्चीस से ज़्यादा होनी चाहिए जो रजिस्टर्ड आर्टिकल्स हैं। Checking the quality of sorting, छंटाई किस दर्जे की है इसकी जांच। The head sorting assistant and supervisor of the sets should check a minimum of three sorting bags and five station bags received and dispatched daily. तो सेटों के जो मुख्य छंटाईकार होते हैं, जो हेड सॉर्टिंग असिस्टेंट होते हैं या और जो पर्यवेक्षक होते हैं, कम से कम तीन छंटाई थैलों को वह प्राप्त किए गए और भेजे गए पांच स्टेशन थैलों की वो प्रतिदिन क्या करेंगे, जांच करेंगे। A minimum of two bags closed for the local head office or delivery town sub office should be checked by the head sorting assistant and supervisor. और जो सेट के हेड सॉर्टिंग असिस्टेंट होंगे, हेड प्रधान छंटाई सहायक होंगे और पर्यवेक्षक होंगे, स्थानीय मुख्य डाकघर के या वितरण नगर उपनगर डाकघर के लिए कम से कम दो बंद किए थैलों की वो जांच करेंगे। तो इसके इससे क्या पता चलेगा कि वो जो छंटाई की गई है वो किस दर्जे की है, इस चीज़ की वो जांच कर लेंगे।
The ASRM, IRM as well as superintendent sorting attached to the mail offices should examine five opened and closed sorting bags and five station bags. तो ASP या फिर IRM जो हमारा assistant superintendent of railway mail होगा या फिर इंस्पेक्टर रेलवे मेल सर्विस का होगा, वो क्या करेंगे कि डाक कार्यालय से संबंध छंटाई अधीक्षक के साथ खुले व बंद पाँच थैलों की तथा पाँच स्टेशन थैलों की वो जाँच कर लेंगे। डिपॉजिट रजिस्टर, जमा रजिस्टर, जो हमारा जमा रजिस्टर होता है maintained in each mail office, तो प्रत्येक डाक कार्य प्रत्येक डाक कार्यालय में इसको मेंटेन किया जाता है। This register should be personally seen by A S R M A S R M assistant superintendent of railway mail service. तो इस जो रजिस्टर को, जो डिपॉजिट रजिस्टर होता है, इसको पर्सनली किसके द्वारा चेक किया जाता है, जो ए एस आर एम होता है on duty. In case the set in case the set to set transfer exceeds 24 hours, it should be brought to the notice of the divisional superintendent. तो यदि एक सेट से दूसरे सेट में अंतरण 24 घंटे से अधिक हो तो सूचना जो है अधीक्षक को दी जाएगी, सुपरिटेंडेंट को दी जाएगी। और अगर ये 48 आवर्स से ज़्यादा का अंतरण हो तो ये चीज़ जो हेड ऑफ सर्कल है या हमारे पास पोस्ट मास्टर जनरल होता है उसके नोटिस में लाई जाएगी। इन केस अगर ये जो अंतरण है 72 आवर्स से ज़्यादा का है तो brought to the notice of director general. तो ये डायरेक्टर जनरल के इस चीज़ इस चीज़ को डायरेक्टर जनरल के नोटिस में लाया जाएगा। सैंपल सर्वेज ऑफ मेल, डाक नमूना सर्वेक्षण। In order to test the efficiency of mail system sample surveys are to be taken. तो सैंपल सर्वेज जो होते हैं किसके लिए जाते हैं, ताकि जो एफिशिएंसी है, जो क्षमता है मेल सिस्टम की, उसको चेक किया जाए। मेट्रो मेल सर्वे, अब जो हमारा मेट्रो मेल सर्वे है ये कहाँ पे होता है, carried out in cities of Chennai, Delhi, Mumbai, Kolkata, Hyderabad and Bangalore. तो ये हमारे पास दिल्ली, चेन्नई, मुंबई, कोलकाता, हैदराबाद और बेंगलोर इन सिटीज़ में किया जाता है। Done by project coordinator concerned in the respective metro with the assistant of A S S R M, S R M, S S P O, S P, A S R M, A S P, I R M, I P O as required. तो जो हमारा प्रोजेक्टेड प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर होता है, ठीक है, उसके द्वारा किया जाता है ये। जो भी पोस्ट ऑफिस में एस एस आर एम या, या हमारे इंस्पेक्टर पोस्ट वगैरह होते हैं, इनकी सहायता से वो ये सर्वे करेगा। One G P O, two sub post office and one head post office should be selected for the survey. तो एक जनरल पोस्ट ऑफिस, एक हमारा आ, उसके बाद दो हमारे सब पोस्ट ऑफिस जो उप डाकघर होते हैं और एक हेड पोस्ट ऑफिस प्रधान डाकघर जो होता है उनको सेलेक्ट किया जाता है इस सर्वे के लिए। 25% of the total mail received in the post office is to be studied. और जो इन पोस्ट ऑफिस में टोटल मेल प्राप्त होती है उसका 25% जो है उसकी स्टडी की जाती है। The survey is to be undertaken in the month of September. तो जो हमारा सर्वे, जो हमारा सैंपल सर्वे मेल होगा ये कौन से मंथ में किया जाएगा, सितंबर में किया जाएगा। All Indian India mail survey, अखिल भारतीय जो हमारा डाक सर्वेक्षण होगा, survey has to be cover home district, home circle, neighbouring circle and distant circle mails. तो जो हमारा अखिल भारतीय डाक सर्वेक्षण होगा इसमें क्या क्या कवर किया जाएगा, जो हमारा होम डिस्ट्रिक्ट है, गृह जिला है, गृह सर्कल, पड़ोसी सर्कल और दूरस्थ सर्कल को कवर किया जाएगा। Conducted in one selected post office in in each division. तो प्रत्येक डिवीजन में एक सिलेक्टेड पोस्ट, एक पोस्ट ऑफिस को सिलेक्ट किया जाता है, उसमें ये कंडक्ट किया जाता है। The post office can be head post office और सब पोस्ट ऑफिस। और जो पोस्ट ऑफिस है वो हेड पोस्ट ऑफिस भी हो सकता है या फिर उप डाकघर भी हो सकता है। Survey conduct personally by the S S P O, S P O within the assistance of the A S P O and I P O. और जो सर्वे है वो पर्सनली किसके द्वारा कंडक्ट किया जाता है, senior superintendent of post office या सुपरिटेंडेंट ऑफ पोस्ट ऑफिस। और किसकी असिस्टेंस के साथ किया जाता है, असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट ऑफ पोस्ट या फिर इंस्पेक्टर पोस्ट ऑफिस के साथ किया जाता है। 25% of the article received in the post office should be taken for the study. तो पोस्ट ऑफिस में जितनी डाक प्राप्त हुई है उसका 25% है उसको लिया जाता है स्टडी करने के लिए। Survey is to be undertaken in the month of September. और ये सर्वे भी हमारा सितंबर के मंथ में होता है, जो ऑल इंडिया मेल सर्वे होता है। नेक्स्ट आता है हमारा लाइव मेल सर्वे, क्रियाशील डाक सर्वेक्षण। Conduct in month one delivery post office in each postal division. तो प्रत्येक डाक सर्कल के किसी एक वितरण डाकघर में ये कंडक्ट किया जाता है। Conduct personally by the S S R M, S R M within the assistance assistance of the S R M I R M. तो ये किसके द्वारा किया जाता है, senior superintendent of railway mail service या superintendent of railway mail service. और किसकी असिस्टेंस के साथ किया जाता है, असिस्टेंट जो हमारा superintendent of railway mail service होता है या इंस्पेक्टर रेलवे मेल सर्विस होता है उसकी असिस्टेंस के साथ किया जाता है। Post office is selected for the survey in rural area. जो पोस्ट ऑफिस सेलेक्ट किया जाता है वो किसमें कहाँ किया जाता है, रूरल एरिया जो होते हैं हमारे ग्रामीण क्षेत्र होते हैं वहाँ पे किया जाता है। 25% of the mail received in the post office selected is to be studied. तो जो सिलेक्ट पोस्ट ऑफिस है वहाँ पे जो डाक प्राप्त होगी उसका 25% है उसकी स्टडी की जाएगी, डन मंथली। और ये जो हमारा जो ये वाला सर्वे होगा ये हमारा मंथली होगा, जो लाइव मेल सर्वे होगा। Second class mail, greetings, invitations extra, द्वितीय श्रेणी की डाक, बधाई पत्र, निमंत्रण पत्र इत्यादि should be handled in mail office only. तो इनकी जो निपटान है वो कहाँ पे किया जाएगा, डाक कार्यालय में ही कर दिया जाएगा। The basic principle of handling seasonal festival mail is that this mail should not be mixed up with the normal mail. तो जो हमारे पास उत्सव वाली मेल होती है उसको हैंडल करने का क्या तरीका होता है, उसके निपटान का क्या तरीका होता है, उसके एक सिद्धांत है कि उसको जो नॉर्मल मेल है उसके साथ ना मिलाया जाए। सोर्टिंग इक्विपमेंट्स, छंटाई उपकरण, depend upon the rehandling rate of mail of that office. तो उस ऑफिस की जो रीहैंडलिंग रेट है मेल की उसके ऊपर इस चीज़ की इस चीज़ ये चीज़ डिपेंड करती है। Rehandling rate should not exceed one point six per article. तो ये हमारे पास जो रीहैंडलिंग की रेट है 1.6 पर आर्टिकल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। Miscellaneous with as a general rule mail of one circle meant for another circle should not be sent to or dealt with third circle. तो सामान्य नियम के तौर पर एक सर्कल की डाक जो कि दूसरे सर्कल को है उसे तीसरे सर्कल में ना भेजा जाए या वहाँ पे उसको डील ना करना पड़े, तो इस हिसाब से ये रूल फॉलो किया जाएगा। इसके बाद हमारा chapter number 8 bag accounting, थैला लेखा, new system of bag accounting, थैला लेखा की नई प्रणाली introduce with effect from 1/7/1971 in respect of blue airmail bag. तो जो हमारी थैला लेखा की नई प्रणाली है, ब्लू हवाई थैला, 1/7/1971 से शुरू हुई है। इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, इसका उद्देश्य क्या है, to cut down the circulation of empty bags to the minimum possible. तो जो हमारे खाली थैलों हैं उनके घुमाव को, अ, जितना हो सके उतना कम करने के लिए इसकी शुरुआत की गई थी। To ensure an adequate working stock in each office, इसके साथ प्रत्येक कार्यालय में कार्य के लिए पर्याप्त स्टॉक उपलब्ध करवाना। To ensure that bags are not withdrawn for irregular और मिसयूज, इसके साथ साथ ये थैलों की निकासी किसी अनियत कार्य और ना ही उनका दुरुपयोग हो, तो इस चीज़ के लिए हमारा जो, अ, थैला लेखा है उसकी नई प्रणाली प्रारंभ की गई थी। Under this system all bags in stock और in circulation will be considered as borne on an all India pool. तो इस प्रणाली के अधीन सभी थैले जो स्टॉक में है चाहे परिचालन में है, अखिल भारतीय पूल जो हमारा, अ, ऑल इंडिया पूल है उसमें दिखाए जाएंगे। All the post offices other than branch post offices are termed as unit bag office. तो हमारे पास यूनिट बैग ऑफिस क्या हो गए, जितने भी पोस्ट ऑफिस हैं सभी यूनिट बैग ऑफिस के रूप में कार्य करेंगे, सिवाय जो हमारे ब्रांच पोस्ट ऑफिस हैं वो एक्स्ट्रा डिपार्टमेंटल पोस्ट ऑफिस होते हैं उनको छोड़कर। Normally RMS record offices will function as district bag office and in exceptional cases head post office can also work as district bag office. तो नॉर्मली जो हमारे railway mail service record office होते हैं वो डिस्ट्रिक्ट बैग ऑफिस के रूप में कार्य करते हैं और अपवाद के रूप में जो हमारे हेड पोस्ट ऑफिस होते हैं वो भी डिस्ट्रिक्ट बैग ऑफिस के रूप में काम कर सकते हैं। The postal store depots situated at circle headquarters are termed as circle bag office. अब जो हमारा सर्कल बैग ऑफिस है वो उसके रूप में कौन कार्य करेगा, जो पोस्टल स्टोर डिपोज होते हैं जो सर्कल हेडक्वार्टर्स में होते हैं वो हमारे सर्कल बैग ऑफिस के रूप में कार्य करते हैं। Central bag office postal directorate D section, जो हमारा डाक निदेशालय का डी अनुभाग है उसके रूप में कौन कार्य, वो किसके रूप में कार्य करता है, सेंट्रल बैग ऑफिस के रूप में। No day bag book maintain in central bag office. जो हमारा सेंट्रल बैग ऑफिस है, जो हमारा पोस्टल डायरेक्टरेट हो गया डी सेक्शन वाला, वहाँ पे कोई भी, अ, डे बैग बुक नहीं रखी जाएगी। बाकी जितने भी पोस्ट ऑफिस है वहाँ पे, अ, डे बैग बुक रखी जाएगी। Each unit bag office will submit to its district Bag office a daily bag balance report. तो जो हमारा प्रत्येक यूनिट बैग ऑफिस होगा वो अपनी डेली बैग बैलेंस रिपोर्ट किसको सबमिट करेगा? डिस्ट्रिक्ट बैग ऑफिस को। District bag office submit weekly bag balance report to circle bag office. जो हमारा डिस्ट्रिक्ट बैग ऑफिस होगा वो अपनी साप्ताहिक बैग बैलेंस रिपोर्ट जो होगा सर्कल बैग ऑफिस को सबमिट करेगा। Each circle bag office will submit the bag balance report to postal directorate D section, मतलब कि central bag office on fifth of each month. तो प्रत्येक सर्कल बैग ऑफिस महीने की प्रत्येक महीने की पाँच तारीख को पोस्टल डायरेक्टरेट डी सेक्शन मतलब कि सेंट्रल बैग ऑफिस को अपनी बैग बैलेंस रिपोर्ट देगा। Foreign post office also work as, जो हमारा विदेश डाकघर है वो भी डिस्ट्रिक्ट बैग ऑफिस के रूप में कार्य करता है और रिटर्न लेटर ऑफिस जो हमारा यूनिट बैग ऑफिस के रूप में काम करता है। डे बैग बुक पर्पस, तो जो हमारा डे बैग बुक है उसका क्या पर्पस होता है? Maintaining this book to tally the physical stock of bags with closing balance of bags. तो जितने पोस्ट ऑफिस में फिजिकल बैग्स बच गए हैं उनके स्टॉक के साथ जो डे बैग बुक में बैलेंस बचा उसके साथ मिलाना, तो ये हमारी डे बैग बुक का पर्पस होता है। ड्यू में bag list M S seventy four, तो हमारी जो ड्यू बैग लिस्ट होती है कौन से फॉर्म पे बनाई जाती है? एम एस सेवेंटी फोर पे। Each divisional superintendent and RMS issue due mail list in form MS74 in two parts. तो प्रत्येक डिविजनल सुपरिटेंडेंट और रेलवे मेल सर्विस सुपरिटेंडेंट क्या करता है, अपेक्षित बैग लिस्ट होती है उसको एम एस सेवेंटी फोर फॉर्म पे टू पार्ट्स में उसको इशू करता है। The list corrected up to thirty first of October will be issued by fifteenth November, और यह सूची इकतीस अक्टूबर तक संशोधित पंद्रह नवंबर से पूर्व जारी होनी चाहिए। Consolidated statement of unit bag office and uh, district bag office. The statement should be issued annually in month of November on the basis of due bag list. तो नियत थैला सूची होती है के आधार पर वर्ष में एक बार वार्षिक विवरण नवंबर माह में जारी किया जाएगा। Every circle bag office maintain a register of repairable bags. तो जो हमारे रिपेयरेबल बैग्स होते हैं जिनकी मरम्मत होनी होती है उनके लिए जो एक रजिस्टर है वो किसके द्वारा मेंटेन किया जाता है? सर्कल बैग ऑफिस के द्वारा। E circle bag office maintain a register of unserviceable bags. और इसके बाद जो हमारे अनसर्विसेबल बैग्स हैं, जो उपयोग अनुपयोगी बैग्स हैं, उनके लिए जो रजिस्टर है वो भी कौन मेंटेन करता है? Circle bag office. Condemnation of unserviceable bags and their disposal will be done by by a committee comprising of director of postal service, one APMG, ADPS and superintendent. तो प्रत्येक सर्कल थैला हमारे पास अनुपयोगी थैलों का रजिस्टर रखेगा और अनुपयोगी थैलों को रद्द करने और उनको निपटाने के लिए एक समिति होगी जिसके सदस्य हमारे पास डायरेक्टर जनरल होंगे, डाक निदेशक होंगे, एपीएमजी होंगे, एडीपीएस होंगे और सुपरिटेंडेंट होंगे। Each circle bag office should maintain a master schedule showing the particulars of the due list. तो प्रत्येक सर्कल थैला अपने कार्यालय में एक क्या रखेगा, मास्टर शेड्यूल रखेगा जिसमें पार्टिकुलर्स होंगे ड्यू बैग्स के, जो अपेक्षित थैले हैं उनके पार्टिकुलर्स होंगे। Physical verification of bags will be done twice in a year on first April and first October. तो थैलों का जो प्रत्यक्ष सत्यापन है वर्ष में दो बार होगा, एक पहली अप्रैल को और दूसरा हमारे पास फर्स्ट अक्टूबर को होगा। Joint verification of inter circle bags accounts is done annually. और जो हमारी जॉइंट एंड वेरिफिकेशन होगी, जो uh, संयुक्त सत्यापन होगा थैलों का, वो वर्ष में एक बार किया जाएगा। Number of due bags will be on the basis of the part B of due bag list issued in every November. नियत थैलों की संख्या हर वर्ष नवंबर में पार्ट बी के अधीन जारी की गई नियत थैला सूची के आधार पर होगी। For arriving at the number of bags received and dispatched with unusual mails, the figures for the month of July will be taken. तो इसमें क्या है हमारे पास कि अनियत डाक से संबंधित प्राप्त या प्रेषित थैलों की संख्या प्राप्त करने के लिए जुलाई महीने के आंकड़ों के आधार पर इसको लिया जाएगा। Changes in inter circle mail arrangements will be order only once in two months. तो जो हमारे अंतर परिमंडल डाक व्यवस्था में होने वाले परिवर्तन के आदेश दो माह में एक बार ही जारी किए जाते हैं। The unit bag office will be checked monthly in detailed for any four days by I R M I R M और ए एस आर एम। तो हमारा यूनिट बैग ऑफिस होता है उसको डिटेल में मंथ में चार बार चेक किया जाता है, मतलब कि उसको एक सप्ताह में एक बार चेक किया जाएगा इंस्पेक्टर रेलवे मेल सर्विस या फिर assistant superintendent of railway mail service के द्वारा। The record officer should make over to head sorting assistant और mail guard the empty bags required for use of a set during its next trip और वर्किंग आवर्स। तो अभिलेख अधिकारी होगा किसी सेट के अगले फेरों या काम के घंटों में इस्तेमाल आने वाले हर तरह के खाली थैले प्रधान छंटाई सहायक या फिर जो हमारे पास मेल गार्ड होता है, जो डाक रक्षक होता है, उसको देगा। At the time of annual inspection of postal store depot the director of postal service should physically verify the stock of bags in circle bag office with the help of inspectors. तो जो हमारा डाक वस्तु भंडार में वार्षिक निरीक्षण के दौरान निदेशक डाक जो होगा वो खुद सर्कल थैला कार्यालय के स्टॉक का निरीक्षण करेगा और किसकी मदद से करेगा, इंस्पेक्टर्स की मदद से करेगा। A separate stock of sufficient number of sound bags should be provided for each circle stamp depot by the circle bag office. और इसके साथ साथ क्या होगा कि सर्कल थैला कार्यालय द्वारा प्रत्येक सर्कल स्टैम्प डिपो को पर्याप्त मात्रा में अच्छे जो ठीक कंडीशंस में होते हैं, साउंड कंडीशंस में होते हैं बैग्स, वो प्रोवाइड करवाएगा। Objective of addressing correspondence camp, तो पत्रों पर कैंप लिखने का क्या उद्देश्य होता है, क्या उसका ऑब्जेक्टिव है। When such correspondence is intended for high officers on tour is to allow of its being delivered without delay. तो उसका यह प्रयोजन होता है कि दौरे पर निकले उच्च अधिकारियों के लिए अगर हो ये वाले आर्टिकल्स तो उनको बिना विलंब पहुंचाया जाए, उन तक बिना किसी देरी के पहुंच जाए ये। Responsibility in respect of special bags, तो जो स्पेशल बैग्स होते हैं उनसे रिलेटेड क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है।
The superintendent is responsible that proper arrangements are made for the safe and correct disposal of mail for high officer. तो जो हाई ऑफिसर्स के लिए स्पेशल बैग्स होते हैं उनकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उनके जो सेफ और करेक्ट सही डिस्पोजल के लिए, निपटान के लिए कौन जिम्मेदार होगा, किसकी ये जिम्मेदारी होगी, जो सुपरिटेंडेंट होगा वो इस चीज़ के लिए अरेंजमेंट्स करेगा। Special bags for president should be taken charge of and delivered by the superintendent. और जो स्पेशल बैग्स प्रेसिडेंट के लिए होंगे, राष्ट्रपति के लिए होंगे, उनका जो उनके लिए चार्ज कौन लेगा, सुपरिटेंडेंट लेगा, और उनकी डिलीवरी भी कौन देगा, superintendent. Special bag for other officers will be made over at the railway station of delivery by mail guard, mail agent of station concerned to the record और sub record officer who will deliver the bags to addressee. और जो दूसरे उच्च अधिकारी होंगे उनके लिए विशेष थैलों की सुपुर्दगी रेलवे स्टेशन पर संबंधित अनुभाग का डाक रक्षक या फिर डाक एजेंट जो होगा वो अभी जो रिकॉर्ड या उप रिकॉर्ड अधिकारी होगा उसको देगा, और फिर वो जो रिकॉर्ड या उप रिकॉर्ड अधिकारी होंगे वो एड्रेसी को आर्टिकल्स जो बैग्स होंगे वो डिलीवर करेंगे। The head of circle concerned will on receipt of the uh, President's tour program from the Director General communicate to private secretary of the President as soon as possible the time, date and place at which the outward and inward foreign mails should be. इसमें क्या है हमारे पास कि जो महानिदेशक है, महानिदेशक से राष्ट्रपति के दौरे का प्रोग्राम पाने के बाद जो हमारे पास संबंधित सर्कल होगा, राष्ट्रपति के निजी सचिव को इस बात की सूचना देगा कि दौरे के बीच राष्ट्रपति और उनकी पार्टी के लिए जो भी तारीख, समय, स्थान या फिर जो भी आवक जावक विदेशी डाक पोस्ट है उसको कहाँ पे सुपुर्द की जाएगी। Posted and delivered during the tour, कि उसको जब टूर पे होंगे तो उनको कहाँ पे वो किस समय को जो आ, उनकी आवक है इनवर्ड या आउटवर्ड मेल्स है वो कहाँ से डिलीवर करेंगे और कहाँ पर वो पोस्ट करेंगे, तो इन सब चीज़ों के बारे में जानकारी देगा। तो ठीक है फ्रेंड्स, ये था हमारा VOLUME 7, ये हमारा लास्ट ही लेक्चर था VOLUME 7 का। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसमें हम आप एक बार पढ़ लीजिएगा इनको, सिर्फ इंपॉर्टेंट लाइंस आप उनके अलग से नोट बना लीजिए और बाकी सिर्फ आप पढ़िए उनको। इसमें ज़्यादा याद करने का कुछ नहीं है आपको, इसमें बिल्कुल याद आपको सारे का सारा नहीं करना है, आपको सिर्फ ये देखना है कि इसमें इंपॉर्टेंट क्या है, और उसके साथ जब हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर करेंगे तो आपका ये भी कवर होगा और साथ में हम इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ भी करेंगे तो उसमें भी आपका ये कवर हो जाएगा। तो आपको इसमें इतना ज़्यादा स्ट्रेस लेने की ज़रूरत नहीं है, टेंशन की कोई बात नहीं है। आपको जो स्ट्रेस लेना है वो है आपको जो आपके 10-10 नंबर के आएंगे जिन टॉपिक्स में से, तो आपको उन पे ज़्यादा स्ट्रेस देना है, उन पे ज़्यादा जोर देना है। इनमें से हम इम्पोर्टेंट ही करेंगे क्योंकि 1-2 नंबर के लिए बहुत ज़्यादा बीच में से नहीं पूछेगा, इंपॉर्टेंट जो हर बार एग्जाम में आते रहते हैं या फिर इंपॉर्टेंट जो हो गए वही पूछेगा। ठीक है फ्रेंड्स, थैंक यू.